अगली खबर उमरिया से। उमरिया में इस राखी भाइयों के हाथ में tribal art की राखियां सजती हुई नजर आएंगी। आदिवासी बाहुल्य उमरिया जिले के लोढा में स्व सहायता समूह की महिलाएं राखी बनाने का काम कर रही हैं। ये महिलाएं राखियों में बाघ, हाथी, मोर, चीतल और वृक्ष जैसी आकृतियों को राखी पर उकेर रही हैं, जिसे बेहद पसंद किया जा रहा है। राखियों की भारी demand को देखते हुए महिला समूह दिन रात राखियां बनाने में जुटी हैं।
और सर हम लोगों ने समूह द्वारा जीविका मिशन द्वारा हमने राखी का काम शुरू किया है। इस समय राखी का त्यौहार चल रहा है तो इससे हम लोगों को थोड़ा आय मिल जाती है आर्थिक स्थिति में। तो हम लोगों का काम अच्छा चल रहा है। हम लोग इसे गाँव में भी काम बेचते हैं मतलब राखी के समय में और बाहर उमरिया में भी ले जाते हैं, मार्केट में मार्केटिंग करते हैं, वहाँ भी बिक जाती हैं। तो और इस सर इसमें कैनवास को काट के बनाते हैं, इसमें जड़ी भी लगाते हैं, मोती भी लगाते हैं और इसमें लरी भी बनाते हैं, धागा लगाते हैं ऊन का।
क्या क्या लगता है राखी में? क्या? हम्म।
इसमें शेर का बनाते हैं चित्र, मोर का भी बनाते हैं, तितली का भी बनाते हैं, बैगा आर्ट से जुड़ा हुआ है और सर हिरन वगैरह ऐसे बनाते हैं।
बैगा चित्रकारी में चित्रकारी का काम करती हूँ और मुझे अच्छा भी लगता है और मैं आजीविका मिशन द्वारा आगे बढ़ती हूँ और मैं ट्रेनिंग भी दिलाती हूँ और इसमें बिक्री भी होती है और दुकानों में जगह जगह राखी बनाते हैं और पेपर प्लेट बनाते हैं, पेपर हेडमेट में बनाते हैं, कैनवास में भी बनाते हैं, बैग भी में बनाते हैं और ये सारी जो सामग्री है हम हम यहाँ आप महिलाओं मिल के काम कर रहे हैं और हमें अच्छा भी लग रहा है काम करने में और आगे बढ़ते हैं।
क्या क्या बनाती हैं आप? राखी के बारे में बताइए क्या क्या मिला के आप बनाते हैं?
राखी में हम सब जो जैसे जड़ी मिल गई और ऊन से और कैनवास में कटिंग करते हैं तो कैनवास कटिंग करके इसके बाद में उसमें पेंटिंग करते हैं, फिर नीचे ऊन वाला मतलब डिजाइन डाल के फिर उसमें चिपकाते हैं और धागा लगाते हैं।
Madhya Pradesh राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के माध्यम से स्व सहायता समूह की महिलाएं, उनके आंतरिक रुचि अनुसार इनको हमने बैगा चित्रकारी की ट्रेनिंग उपलब्ध कराई, जिससे कि यहाँ पर महिलाएं, ग्राम लोढ़ा की महिलाएं बहुत ही अच्छा बैगा चित्रकारी कर रही हैं। इस राखी के त्यौहार में महिलाओं द्वारा विभिन्न कलाकृति, बैगा चित्रकारी की पेंटिंग और रुमालों में कलाकृति, राखियों में कलाकृति, इतनी सुंदर राखियाँ बना रही हैं, जिससे कि इनकी मार्केट में बहुत ही ज़्यादा इनकी बिक्री हो रही है, लोगों को बहुत पसंद आ रहा है और इनके पास आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत हो रही है और हमारा विभाग भी इनके साथ कदम से कदम मिला के इनका सहयोग कर रहा है, इनको मार्गदर्शन प्रदान कर रहा है, जिससे कि इनकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हो सके।